अस्सलाम वालेकुम, आज डेट है ट्वेल्थ अक्टूबर और आज हम बात करने जा रहे हैं Shiva Cement Ltd के जून के क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में। जी हाँ, Shiva Cement Ltd ने अपना जून का क्वार्टरली रिजल्ट रिसेंटली अनाउंस किया है और इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस कंपनी ने अपने जून के क्वार्टरली रिजल्ट में कैसा परफॉर्म किया है। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या पहली बार इस चैनल पर आए, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इन फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, इस तरीके की मैं रेगुलर वीडियोस अपलोड करता रहता हूं, तो इस तरीके के रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल भी ना भूलें। तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, शुरू करते हैं। Shiva Cement Ltd 42.60 रुपीज़ पर ये कंपनी ट्रेड कर रही है। रिसेंटली एक दिन में 20% का पॉजिटिव रिटर्न इसने दिखाया है। एक महीने का ग्राफ अगर हम देखेंगे तो 17% का पॉजिटिव रिटर्न है। वहीं अगर एक साल का ग्राफ देखेंगे हम तो 332% का पॉजिटिव रिटर्न है। तो अच्छा खासा पॉजिटिव रिटर्न इस कंपनी ने दिखाया है अपने इन्वेस्टर को। सीमेंट सेक्टर से बिलोंग करती है ये कंपनी। मार्केट कैपिटलाइजेशन 830 करोड़ रुपीस का है। स्टॉक अभी 1031 पर रैंक कर रहा है। तो कंपनी प्रोफाइल की अगर हम बात करें तो जैसे कि देख सकते हैं, the company is engage in the dealing of cement, clinker and limestone chips. तो आप देख सकते हैं कंपनी जो है सीमेंट, क्लिंकर और लाइमस्टोन चिप जो होता है वो मैन्युफैक्चर करती है और उसी की डीलिंग में इंगेज है। साथ ही साथ ये कंपनी जो मेनली लोकेट है वो है उड़ीसा में और साथ ही साथ वेस्ट बंगाल, झारखंड और बिहार में भी, तो इन जगहों पर लोकेट है। वहीं अगर हम बात करें इसकी वेबसाइट की, ऑफिशियल वेब ऑफिशियल वेबसाइट की, तो आप देख सकते हैं Shiva cement dot com. तो कुछ इस तरीके से है, we are expanding to 1.3 M T। ये आप देख सकते हैं, ये प्रोडक्ट है Mahabal cement, Mahabal cement, J S W cement. तो जे एस डब्ल्यू सीमेंट है वो भी इन्हीं का प्रोडक्ट है। तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं, इस तरीके की वेबसाइट है। A subsidiary of J S W cement, यानी जे एस डब्ल्यू जो सीमेंट है उसकी सब्सिडरी कंपनी है ये। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं इनकी वेबसाइट।
तो ये तो हो गई वेबसाइट की बात। अब बात कर लेते हैं वैल्यूएशन की। तो सेक्टर का प्राइस टू अर्निंग रेशियो 25.09 है, वहीं इस कंपनी का price to earning ratio minus thirty seven point eight one है। तो सेक्टर का प्राइस टू बुक वैल्यू 3.21 है, वहीं इस कंपनी का price to book ratio minus forty eight point one zero है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, ये तो हो गई वैल्यूएशन की बात। अब बात कर लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो एक बार शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख लेते हैं कंपनी का। तो आप देख सकते हैं प्रमोटर के पास 59.46% की अच्छी खासी होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड के पास कोई होल्डिंग नहीं है, जो कि अगेन निगेटिव पॉइंट है। म्यूचुअल फंड वहीं पर पैसे इन्वेस्ट करता है जहां उसे सबसे ज़्यादा सेफ और सिक्योर लगता है। तो म्यूचुअल फंड ने अगर पैसे को इन्वेस्ट नहीं किया है, यहाँ पर कोई इन्वेस्टिंग नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि उसे यहाँ पर अभी उतना सेफ और सिक्योर नहीं लगता। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास 0.11% की होल्डिंग है, फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास 0% की होल्डिंग, रिटेल एंड अदर के पास 40.43% की अच्छी खासी होल्डिंग है। तो निगेटिव पॉइंट पूरे शेयर होल्डिंग में यही है कि म्यूचुअल फंड के पास कोई भी होल्डिंग नहीं है। तो ये तो हो गई शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात। अब बात कर लेते हैं सीधा इनके जून के क्वार्टरली रिजल्ट के ऊपर। तो according to screener dot in, Shiva cement limited का जो जून का क्वार्टरली रिजल्ट है वो आपके स्क्रीन पर सामने है। मार्च में इनको 7.92 करोड़ रुपीस का जो सेल्स हुआ था वो JUNE QUARTER में कम होकर 3.41 करोड़ रुपीस का हो गया है सेल्स। वहीं नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट 3 करोड़ का जो नुकसान हुआ था इन्हें मार्च क्वार्टर में, वो JUNE QUARTER में नुकसान थोड़ा सा बढ़कर 3.65 करोड़ रुपीस का नुकसान हो गया है, लेकिन नुकसान, नुकसान अभी भी है। वहीं नेट प्रॉफिट की बात करें तो आफ्टर टैक्सेशन इनको माइनस फाइव पॉइंट सेवेंटी यानी फ-, 5 करोड़ का नुकसान हुआ था मार्च क्वार्टर में, पाँच, अ, मतलब five point seventy two crore rupees का नुकसान हुआ था। वहीं अप्रॉक्स सेम JUNE QUARTER में भी सेम नुकसान हुआ है 5.36 करोड़ का। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि कई क्वार्टर में इनको अच्छा खासा नुकसान ही नुकसान ये कंपनी झेल रही है, प्रॉफिट नहीं बना पा रही है ये कंपनी। तो ये तो हो गई इनके नेट प्रॉफिट की बात। तो इस तरीके से कंपेयर अगर करेंगे आप तो रिजल्ट उतना अच्छा नहीं आया मार्च के कंपैरिजन में। और ये कंपनी कई अपने कई क्वार्टरों में लगातार पिछले कई क्वार्टर्स में बहुत ही नुकसान दिखा रही है। तो ये एक अच्छी निगेटिव पॉइंट हो सकता है, ये एक अच्छी बात नहीं है। वहीं अगर मार्केट कॉम्पिटिटर की बात करें तो इनके मार्केट कॉम्पिटिटर हैं Dalmia Bharat limited, the Ramco cement, India cements, Sagar cements, Orient cements, KCP, NCL industries. तो ये इनके मार्केट कॉम्पिटिटर हैं अभी। प्रोज एंड कॉन्सिक्वेंसेस की बात करें तो according to screener dot in positive point कुछ भी नहीं है, लेकिन निगेटिव पॉइंट बहुत सारे हैं। मैं एक एक करके आपको बता देता हूँ।
कुछ उनमें से ये है कि कंपनी ने जो अपना इंटरेस्ट रे कवरेज है, रेशियो दिखाया है, वो काफ़ी लो दिखाया है। साथ ही साथ सेल्स ग्रोथ जो होती है कंपनी की वो काफ़ी कम दिखाई है कंपनी ने। पिछले पाँच सालों में निगेटिव में ग्रोथ दिखाई है, पंद्रह परसेंट के निगेटिव में, जो कि अगेन निगेटिव पॉइंट है। तो ये तो हो गई निगेटिव पॉइंट की बात। अब बात कर लेते हैं इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू की। तो according to ticker tape dot in, Shiva cement limited का जो इंट्रिंसिक वैल्यू है उसका कोई सफिशिएंट डेटा अवेलेबल नहीं है अभी। रिटर्न वर्सेस एफडी की बात करें तो उसका भी कोई सफिशिएंट डेटा नहीं है। डिविडेंड की अगर हम बात करें तो डिविडेंड अच्छा पे आउट नहीं करती कंपनी। एंट्री पॉइंट के लिहाज से अभी भी अभी जो स्टॉक है वो ओवरबॉट जोन में है, यानी कि बहुत ज़्यादा बिक चुका है, तो ओवरबॉट जोन में है। वहीं कोई रेड फ्लैग नहीं है इस कंपनी पर। तो ये थी मेरी वीडियो Shiva Cement Ltd के जून के क्वार्टरली रिजल्ट के ऊपर। वीडियो आपको कैसी लगी? अगर थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। खुदा हाफिज़।